आन देश की शान देश की, देश की हम संतान हैं और तीन रंगों से रंगा तिरंगा अपनी ये पहचान है। जय हिंद दोस्तों, Free Education परिवार की ओर से सभी देशवासियों के लिए तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। और दोस्तों मैं बहादुर लोधी स्वागत करता हूं आपका आपके ही अपने YouTube channel free education में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम इस साल के गणतंत्र दिवस से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे और दोस्तों सभी क्वेश्चन को बिल्कुल डिटेल में विथ एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों शुरुआत कर लेते हैं नंबर फर्स्ट क्वेश्चन से। और पहला हमारा क्वेश्चन है, पहली बार भारत ने गणतंत्र दिवस कब मनाया? दोस्तों यदि आपको पहले से किसी क्वेश्चन का आंसर पता है तो वीडियो को पॉज करके अपना आंसर लगाएं। और दोस्तों वीडियो के लास्ट में हमें कमेंट करके जरूर बताएं कि आपने 30 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का सही आंसर दिया, यानी कि अपना स्कोर जो है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें जरूर बताएं। दोस्तों भारत ने पहली बार गणतंत्र दिवस जो है ये 26 जनवरी 1950 को मनाया था। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। मैं आपको सारी डिटेल बता देता हूँ। देखिए दोस्तों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को क्या हुआ था, तो हमारा संविधान बनकर तैयार हुआ था, ठीक है। इस तारीख को हमारा देश का संविधान जो है ये बनकर तैयार हुआ था। इसके बाद 26 जनवरी 1950 को हमारा जो संविधान है ये पूर्ण रूप से लागू किया गया था, इसलिए 26 जनवरी 1950 को भारत ने पहला गणतंत्र दिवस मनाया था। ओके, और अब हर साल जो है ये 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस यानी कि रिपब्लिक डे मनाया जाता है। और दोस्तों 15 अगस्त 1947 को क्या हुआ था, तो 15 अगस्त 1947 को हमारा भारत पूर्ण रूप से स्वतंत्र हुआ था, इसलिए 15 अगस्त को हम हर साल क्या मनाते हैं, तो स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। नंबर सेकंड क्वेश्चन को हम डिस्कस कर लेते हैं। 26 जनवरी 2022 को गणतंत्र दिवस की कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? पहला कब मनाया गया था, तो 1950 को मनाया गया था गणतंत्र दिवस। तो 2022 को कौन सी वर्षगांठ मनाई गई? दोस्तों 2022 में इसकी तिहत्तरवीं वर्षगांठ मनाई गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी पर भारत का ध्वजारोहण कौन करते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी को भारत का ध्वजारोहण यानी कि झंडा कौन फहराते हैं, तो राष्ट्रपति जी फहराते हैं। ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। गणतंत्र दिवस पे फहराते हैं राष्ट्रपति। और स्वतंत्रता दिवस यानी कि 15 अगस्त, ठीक है, तो स्वतंत्रता दिवस यानी कि 15 अगस्त को कौन फहराते हैं, तो प्रधानमंत्री फहराते हैं, ठीक है। दोनों फैक्ट अलग-अलग हैं और दोनों आपको याद रखना है। दोस्तों आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन है कि हमारी पूरे साल 2021 की ई बुक लॉन्च हो चुकी है, ठीक है। और ई, इस ई बुक के अंदर आपको जनवरी से दिसंबर 2021 तक का detail MCQ, detail current affairs आपको मिल जाएगा। इस बुक में आपको क्या-क्या देखने के लिए मिलेगा, तो 30 से ज़्यादा टॉपिक वाइज आपको करंट अफेयर्स देखने के लिए मिल जाएगा और 1000 से ज़्यादा आपको डिटेल एमसीक्यू मिल जाएंगे। यदि हम टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की बात करें तो इसमें 2500 से 3000 क्वेश्चन आपको मिल जाएंगे।
और सभी क्वेश्चन आपको बिल्कुल डिटेल में मिलेंगे जिस प्रकार से मैं आपको पढ़ाता हूं, ठीक है। तो यदि आप चाहें तो इस ई बुक को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और दोस्तों जैसे ही आप इस बुक को डाउनलोड करते हैं तो आपको ईमेल के माध्यम से ये बुक मिल जाएगी तुरंत, ठीक है। कुछ बच्चे कमेंट करते हैं, हमें व्हाट्सएप पर मैसेज करते हैं कि सर हमें ई बुक नहीं मिली है, तो उनको मेल के माध्यम से जैसे ही इसको पे करते हैं तो आपको मेल के माध्यम से बुक मिल जाएगी। और यदि किसी कारणवश आपको बुक नहीं मिलती है तो इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, तो वहां से आप हमसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं और कोई परेशानी हो तो उसको तुरंत ही सॉर्ट आउट किया जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी पर भारत के विभिन्न राज्यों में झंडा कौन फहराते हैं? दोस्तों गणतंत्र दिवस यानी कि 26 जनवरी पर भारत के विभिन्न राज्यों में झंडा कौन फहराते हैं? तो राज्यपाल फहराते हैं। इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। यदि यहाँ पर पूछा जाता कि 15 अगस्त यानी कि स्वतंत्रता दिवस पर, तो आप क्या आंसर लगाते? तब आप आंसर लगाते मुख्यमंत्री, ठीक है, क्योंकि 15 अगस्त यानी कि स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर भारत के विभिन्न राज्यों में झंडा फहराते हैं मुख्यमंत्री, और 26 जनवरी पर झंडा कौन फहराते हैं? तो राज्यपाल फहराते हैं। ओके, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, गणतंत्र दिवस पर राष्ट्रपति को कितने तोपों की सलामी दी जाती है? ठीक है, तो दोस्तों गणतंत्र दिवस पर राष्ट्रपति जी को 21 तोपों की सलामी दी जाती है। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, पहला गणतंत्र दिवस समारोह कहां पर आयोजित किया गया था? हम पढ़ चुके हैं कि पहला गणतंत्र दिवस समारोह जो है ये 26 जनवरी 1950 को आयोजित किया गया था, लेकिन ये पूछा गया है कि इसका आयोजन कहां पर किया गया था? दोस्तों इसका आयोजन किया गया था इरविन स्टेडियम में, ठीक है, ए ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों 26 जनवरी 1950 को पहला गणतंत्र दिवस समारोह इरविन स्टेडियम, और ये कहाँ पर है? तो ये दिल्ली में है, ठीक है, तो दिल्ली में आयोजित किया गया था। और दोस्तों इरविन स्टेडियम को अब क्या कहा जाता है? तो इसको अब नेशनल स्टेडियम के नाम से जाना जाता है। क्या कहा जाता है? इसको नेशनल स्टेडियम कहा जाता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, राजपथ पर पहली परेड कब आयोजित की गई थी? दोस्तों राजपथ पर पहली परेड 1955 में आयोजित की गई थी। बी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों मैं आपको बता दूं कि साल 1950 से उन्नीस सौ चौवन के बीच में दिल्ली में गणतंत्र दिवस का समारोह का आयोजन होता था, ठीक है। कभी इरविन स्टेडियम में होता था, कभी किंग्सवे कैंप में होता था, कभी लाल किला में होता था, तो कभी रामलीला मैदान में इसका आयोजन किया जाता था। लेकिन वर्ष 1955 में पहली बार गणतंत्र दिवस परेड जो है ये राजपथ पर शुरू हुई थी, ठीक है। और राजपथ पर आप यहाँ पर एक दृश्य भी देख पा रहे होंगे। और अभी टीवी पर आप देखें दृश्य बहुत ही अच्छा लगता है, मन करता है कि इसको हम लगातार देखते ही रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का झंडा गीत किसने लिखा? तो दोस्तों भारत का जो झंडा गीत है, सबसे पहले आपको पता होना चाहिए कि झंडा गीत है क्या। दोस्तों भारत का जो झंडा गीत है ये है विजय विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा, ठीक है। तो ये किसने लिखा? दोस्तों ये लिखा है श्यामलाल गुप्त पार्षद ने। डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ध्यान रखना ये क्वेश्चन पूछा जाता है। और दोस्तों ये जो झंडा गीत है हमारा विजय विश्व तिरंगा प्यारा झंडा ऊंचा रहे हमारा, ये कब अपनाया गया? दोस्तों ये अपनाया गया 1938 में। कब अपनाया गया? 1938 में। कांग्रेस का एक अधिवेशन है, ठीक है, हरिपुर अधिवेशन, हरिपुरा अधिवेशन, और ये हरिपुरा अधिवेशन हुआ था 1938 में, ठीक है। और ये हरिपुरा कहाँ पर स्थित है? तो दोस्तों ये स्थित है गुजरात के अंदर, ठीक है। और इसी अधिवेशन में जो हमारा झंडा गीत है इसको अपनाया गया था। और दोस्तों इसी अधिवेशन में जो सुभाष चंद्र बोस हैं, ठीक है, इनको निर्विरोध चुना गया था। याद रखना, इनको निर्विरोध चुना गया था हरिपुरा अधिवेशन में, जो कि 1938 में हुआ था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, पहली बार 1950 में गणतंत्र दिवस के मुख्य अतिथि कौन थे? दोस्तों पहला गणतंत्र दिवस कब मनाया गया था? तो 26 जनवरी 1950 को मनाया गया था। तो पहली बार मुख्य अतिथि कौन थे? दोस्तों वो थे सुकर्णो। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। सुकर्णो कौन थे दोस्तों? तो ये इंडोनेशिया के राष्ट्रपति थे। कौन थे? ये इंडोनेशिया के राष्ट्रपति थे। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2021 के मुख्य अतिथि कौन है? दोस्तों तिहत्तरवें गणतंत्र दिवस 2022, ठीक है, और इसके मुख्य अतिथि जो है वो कोई नहीं है। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों इस साल यानी कि 2022 में कोरोना वायरस के कारण कोई भी विदेशी राजनेता जो हैं ये मुख्य अतिथि नहीं है, लेकिन हमारे देश के ही कुछ अतिथियों को आमंत्रित किया गया है, जैसे कि रिक्शा चालक हैं, कारपेंटर हैं, ठीक है, लेकिन विदेशी राजनेता जो हैं वो कोई भी मुख्य अतिथि नहीं है, याद रखना। और यदि हम बात करें कि बहत्तरवें गणतंत्र दिवस यानी कि 2021 में कोई अतिथि था तो यहाँ पर भी कोई अतिथि नहीं आया था, क्योंकि यहाँ पर भी कोविड चल रहा था, ठीक है। लेकिन 2020 में यानी कि इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर मुख्य अतिथि आए थे। और मुख्य अतिथि कौन आए थे? तो मेसियास बोल्सनारो आए थे, ठीक है। तो आपको ये बताना है कि इकहत्तरवें गणतंत्र दिवस दो हज़ार बाईस बीस का जो कार्यक्रम था इसके मुख्य अतिथि थे मेसियास बोल्सनारो, लेकिन ये किस देश के राष्ट्रपति हैं ये आपको बताना है। दोस्तों ये ब्राजील के राष्ट्रपति हैं, वी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और 2020 में बोल्सनारो की ये पहली भारत यात्रा थी, ठीक है, पहली भारत यात्रा थी। और <clears throat> ठीक है, तो याद रखना बहत्तरवें यानी कि 2021 में और तिहत्तरवें यानी कि इस साल कोई भी मुख्य अतिथि नहीं आए हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, गणतंत्र दिवस परेड कहाँ से कहाँ तक होती है? दोस्तों गणतंत्र दिवस की जो परेड होती है ये कहाँ से कहाँ तक होती है? तो ये होती है राजपथ से लाल किला तक। ए ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। यदि पूछा जाए कि गणतंत्र दिवस परेड की टोटल दूरी कितनी होती है, तो दोस्तों टोटल दूरी होती है आठ किलोमीटर। आगे बढ़ेंगे, राष्ट्रीय झंडा दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों राष्ट्रीय झंडा दिवस और ये मनाया जाता है बाईस जुलाई को, ठीक है। और ये बाईस जुलाई को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे को संविधान सभा द्वारा अपनाया गया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, भारत के वर्तमान राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया? दोस्तों जो हमारा प्रेजेंट टाइम पे राष्ट्रीय ध्वज है, ठीक है, इसका डिजाइन तैयार किया था पिंगली वेंकैया ने। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। ये क्वेश्चन हजारों बार रिपीट होता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, भारत के राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई एवं चौड़ाई का अनुपात क्या है? दोस्तों जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज है इसकी लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या है? दोस्तों इसका अनुपात है तीन अनुपात दो। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। लंबाई और चौड़ाई का पूछा गया है, ठीक है। यदि चौड़ाई और लंबाई का पूछा जाता तब आप क्या कहते? तो तब आप कहते दो अनुपात तीन, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, राष्ट्र भारत के राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में बने धर्म चक्र का रंग क्या होता है? दोस्तों ये जो धर्म चक्र बना हुआ है, ठीक है, इसका रंग क्या होता है? दोस्तों इसका रंग होता है गहरा नीला। तो इस क्वेश्चन का वी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है, गहरा नीला इसका रंग होता है। और दोस्तों इसमें यदि पूछा जाए कि तीलियों की संख्या कितनी होती है, दोस्तों इसमें तीलियों की संख्या होती है चौबीस, ठीक है। और दोस्तों ये जो चौबीस तीलियां होती हैं ये मनुष्य के चौबीस गुणों को दर्शाती हैं। और दोस्तों इस चक्र का प्रारूप जो है ये सारनाथ में अशोक के सह स्तंभ पर बने अशोक चक्र से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के तिरंगे झंडे में चरखे की जगह चक्र कब अस्तित्व में आया? दोस्तों यहाँ पर पहले क्या हुआ करता था? तो पहले इस प्रकार से चरखा हुआ करता था, ठीक है, लेकिन अब क्या है? तो अब चक्र है। तो चरखे से चक्र कब अस्तित्व में आया ये आपको बताना है। दोस्तों ये आया था उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। और कब आया? तो एग्जैक्ट डेट यदि पूछी जाए तो बाईस जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को ये अस्तित्व में आया था कि चरखे के जगह पर अब क्या होगा तिरंगे झंडे पर, तो चक्र होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, भारत के राष्ट्रीय पशु का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो आप लोगों को पता है कि हमारा राष्ट्रीय पशु क्या है, तो हमारा राष्ट्रीय पशु जो है वो है बाघ, यानी कि टाइगर है, ठीक है। और टाइगर का जो वैज्ञानिक नाम है वो क्या है? तो पैंथेरा टाइग्रेस है। सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और देखो दोस्तों यहाँ पर नंबर ए पे लिखा है पाबू क्रिस्टेसस। तो पाबू क्रिस्टेसस की यदि हम बात करें वैज्ञानिक नाम की तो मोर का वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। फेलिस डोमेस्टिका ये किसका वैज्ञानिक नाम है? तो दोस्तों ये बिल्ली का वैज्ञानिक नाम है, ठीक है। और यहाँ पर लिखा है फिलाटिनिस्टा गैटेटिका, ये किसका वैज्ञानिक नाम है? दोस्तों ये भी पूछा जाता है, ये डॉल्फिन का वैज्ञानिक नाम है और डॉल्फिन जो है ये हमारी राष्ट्रीय जलीय जीव है, ठीक है। राष्ट्रीय जलीय जीव क्या है? डॉल्फिन। और इसका वैज्ञानिक नाम क्या है? तो पैलेनिस्टा गेट गैकेटिका इसका वैज्ञानिक नाम है। नेक्स्ट बढ़ेंगे आगे, और बाघ के पूर्व भारत का राष्ट्रीय पशु क्या था? अभी हमारा राष्ट्रीय पशु क्या है? बाघ। लेकिन इसके पहले हमारा जो राष्ट्रीय पशु है वो था लॉयन यानी कि शेर। सी ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। और अब क्या है? अब है बाघ, ठीक है। तो 1973 में भारत का जो राष्ट्रीय पशु है ये किसको घोषित किया गया? बाघ। और 1973 के पहले क्या था? तो 1973 के पहले था शेर, ठीक है। और देखिए दोस्तों 1973 जो सन मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, आपको याद रखना है कि 1973 में ही बाघ संरक्षण के लिए प्रोजेक्ट टाइगर यानी कि बाघ परियोजना शुरू की गई थी। पूछा जाता है कि बाघ परियोजना यानी कि प्रोजेक्ट टाइगर कब शुरू की गई? तो ये शुरू की गई थी 1973 में। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, भारतीय राष्ट्रीय गान का अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया? दोस्तों जो हमारा भारतीय राष्ट्रीय गान है इसका अंग्रेजी में अनुवाद किया रविन्द्रनाथ टैगोर ने। तो इस क्वेश्चन का वी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों हमारे राष्ट्रगान से जुड़े सभी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू को हम डिस्कस कर लेते हैं। देखिए दोस्तों भारत का राष्ट्रगान क्या है? जन गण मन, ठीक है। और इसका अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया? तो खुद रविन्द्रनाथ टैगोर ने किया, ठीक है। और रविन्द्रनाथ टैगोर जो हैं यही तो हमारे राष्ट्रगान जन गण मन के रचयिता हैं और इन्होंने ही इसका अनुवाद अंग्रेजी में किया। लेकिन किस नाम से किया? तो मॉर्निंग सॉन्ग ऑफ इंडिया नाम से इन्होंने अंग्रेजी में अनुवाद किया, ठीक है। और दोस्तों राष्ट्रगान जो है ये पहली बार 27 दिसंबर 1911 को कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया, ठीक है। और जनगण मन को संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया? तो 24 जनवरी 1950 को राष्ट्रगान के रूप में अपनाया गया। कब गाया गया और कब अपनाया गया, दोनों बातें पूछी जाती हैं। और दोस्तों इसी दिन सेम डे 24 जनवरी 1950 को जो वंदे मातरम है, ठीक है, इसको राष्ट्रगीत के रूप में अपनाया गया। तो ये फैक्ट जो मैं आपको बता रहा हूँ ये सीधे के सीधे एक क्वेश्चन बनते हैं, तो आप सभी फैक्टों को याद रखें। और नेक्स्ट क्वेश्चन की हम बात कर लेते हैं, राष्ट्रगान को संविधान सभा द्वारा कब अपनाया गया? मैंने अभी जस्ट आंसर बताया है। तो राष्ट्रगान को संविधान सभा द्वारा अपनाया गया 24 जनवरी 1950 को। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन दोस्तों, गणतंत्र दिवस 2022 की थीम क्या है? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, गणतंत्र दिवस 2022, ठीक है, और इसकी थीम क्या है? तो India at the rate 75। इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए दोस्तों अभी यानी कि 2022 को हमारे स्वतंत्रता दिवस के जो है कितने साल पूरे हो रहे हैं? तो 75 साल, ठीक है। इसलिए गणतंत्र दिवस 2022 की थीम रखी गई है India at the rate 75।
नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है दोस्तों, भारत में कितने राष्ट्रीय अवकाश मनाए जाते हैं? फटाफट से आंसर लगाइए और वीडियो के लास्ट में स्कोर भी साझा करें कि आप कितने क्वेश्चन का आंसर दे पा रहे हैं। एक और बात दोस्तों, अपने प्यारे गांव, अपने प्यारे शहर, अपने प्यारे जिले, राज्य का नाम भी कमेंट करके बताएं कि आप किस गांव और शहर से हैं, क्योंकि हम भी देखना चाहते हैं कि कितने ऐसे छात्र हैं और वो कहां-कहां से जुड़े हुए हैं। ठीक है, तो अपने प्यारे गांव, शहर और राज्य का नाम आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। दोस्तों भारत में राष्ट्रीय अवकाश मनाए जाते हैं टोटल तीन, बी ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, और तीन राष्ट्रीय अवकाश कौन-कौन से होते हैं? तो एक तो होता है गणतंत्र दिवस, और ये कब होता है? ये 26 जनवरी को होता है। दूसरा होता है स्वतंत्रता अगस्त, ये कब होता है? ये 15 अगस्त को होता है। और तीसरी होती है छब-, गांधी जयंती, ये कब होती है? तो ये होती है 2 अक्टूबर को। ठीक है, तो ये होते हैं तीन हमारे राष्ट्रीय अवकाश, इनको याद रखेंगे, ये पूछे जाते हैं। नेक्स्ट है, भारतीय क्रांतिकारियों की माता किसे कहा जाता है? दोस्तों भारतीय क्रांतिकारियों की माता जो है ये किसको कहा जाता है? तो मैडम भीकाजी कामा को कहा जाता है। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे क्वेश्चन है दोस्तों, स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? दोस्तों स्वतंत्र भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। तो इस क्वेश्चन का वी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के पहले गृह और सूचना एवं प्रसारण मंत्री कौन थे? दोस्तों स्वतंत्र भारत के पहले गृह और सूचना एवं प्रसारण मंत्री जो हैं वो थे सरदार वल्लभ भाई पटेल। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री कौन थे? स्वतंत्र भारत के पहले वित्त मंत्री जो हैं ये आर के शनमुखम शेट्टी थे। सी ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, स्वतंत्र भारत के पहले रक्षा मंत्री कौन थे? तो पहले रक्षा मंत्री जो हैं वो सरदार बलदेव सिंह थे। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। रक्षा मंत्री यानी कि रक्षा कौन कर सकता है? जो बहुत ही ज़्यादा बलवान होगा। ठीक है, तो जिसके पास में बल होगा वही रक्षा मंत्री बनाया गया था। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री कौन थे? ये सभी को पता होगा। स्वतंत्र भारत के पहले कानून मंत्री जो हैं ये डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब थे। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, स्वतंत्र भारत के पहले रेल एवं परिवहन मंत्री कौन थे? दोस्तों पहले रेल एवं परिवहन मंत्री जो हैं ये डॉक्टर जॉन मथाई थे। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? दोस्तों स्वतंत्र भारत के पहले शिक्षा मंत्री जो हैं ये मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे। ए ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? दोस्तों स्वतंत्र भारत के पहले स्वास्थ्य मंत्री जो हैं वो थी राजकुमारी अमृता कौर। तो इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन सही हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर हमने 32 क्वेश्चन को डिस्कस किया, ठीक है। और दोस्तों आपने इन 32 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन का सही आंसर दिया, अपना स्कोर कमेंट करके बताएं। और नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि देश का पहला एलपीजी युक्त और धुआं मुक्त राज्य कौन सा बना। ये क्वेश्चन आपके लिए चैलेंजिंग क्वेश्चन है, इसका आंसर भी आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। ये क्वेश्चन जो मैंने भारत एवं संसार में बने प्रथम रिकॉर्ड से रिलेटेड एक सौ पैंसठ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का बिल्कुल डिटेल वीडियो बनाया था, वहां से मैंने इस वीडियो को लिया हुआ है, ठीक है। यदि आपने ये वाला वीडियो नहीं देखा है कि भारत एवं विश्व में प्रथम एक सौ पैंसठ क्वेश्चन वाला, तो इसको ज़रूर देख लें, क्योंकि इस वीडियो से हर एग्जाम में तीन से चार क्वेश्चन आपके एग्जाम में ज़रूर बनेंगे, ठीक है। तो इसको विजिट करें और इस चैलेंजिंग क्वेश्चन का आंसर जो है ये कमेंट बॉक्स में बताएं, अपना स्कोर भी कमेंट बॉक्स में लिखें और अपने प्यारे शहर, गांव और राज्य का नाम भी कमेंट बॉक्स में लिखें। तो थैंक यू दोस्तों, वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपको वीडियो कैसा लगा ईमानदारी से कमेंट करके बताएं। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ में, भाई बहनों के साथ में, और ये वीडियो सभी देशवासियों के पास में पहुंचना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि मैंने बहुत ही ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपके साथ में शेयर करी है, ठीक है। जो नए स्टूडेंट हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन दबा लें, ताकि जब भी मैं कोई इसी प्रकार का इंपॉर्टेंट वीडियो डालूं तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, आप हमारे वीडियो सबसे पहले देख पाएँ। और इसी प्रकार के इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए हमारी प्लेलिस्ट को विजिट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट की लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में मिल जाएगी, नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, या फिर मेरे दोस्तों अभी आपको स्क्रीन के ऊपर तीन वेरी यूजफुल वीडियो दिख रहे होंगे, इन वीडियोस को देख लें। थैंक यू दोस्तों, राम राम, दुआ सलाम, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम, भारत माता की जय।